sports से जुड़ी किसी भी छोटी या बड़ी अपडेट के लिए सब्सक्राइब करें स्पोर्ट्स तक और साथ ही किसी भी नोटिफिकेशन को पाने के लिए बेल आइकन को दबाना ना भूलें।
Sri Lanka के खिलाफ जीत के बाद अब भारत विश्व कप से दो पायदान दूर है। 2011 के world cup winner Harbhajan Singh हमारे साथ है। हरभजन, दो बड़े मुकाबले मतलब एक्सपेक्ट कर रहे थे हम कि सेमीफाइनल्स में इंडिया पहुंचेगा, लेकिन जिस शान से पहुँचे हैं, सात मैचेस जीत के सिर्फ एक हार के साथ, बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस लेकर उस नॉकआउट मैचेस में पहुँच रहे हैं।
जी हाँ, बिल्कुल, यही दर्शाता है कि एक चैंपियन टीम कैसे वर्ल्ड कप में खेलती है और किसी भी बड़े टूर्नामेंट में कैसे खेला जाता है। ये बहुत टीमों के लिए सीख भी होगी कि भारत जिस लिहाज की क्रिकेट खेली है। और इसके पीछे मैं कहूँगा कि विराट कोहली और टीम मैनेजमेंट का बहुत बड़ा हाथ है और सेलेक्टर्स का, जिन्होंने बहुत बैक किया यही प्लेयर्स को और उनके साथ लगातार, अभी की बात नहीं, पिछले दो साल से क्रिकेट खेलते चले जा रहे थे, वही तकरीबन प्लेयर थे, ज़्यादा चेंजेस नहीं हुए। और जिस जिस जिसको आप अंदर लाए हो, आपने उनको बराबर मौके दिए हैं कि आप चाहते हो कि ये एक्सेल करें और जो है वो बड़ी बड़ी जीत आपको दिला सके। और यही देखिए, आपने जो बोया है ना, वो कहते हैं कि अभी वो अभी वही काट रहे हो कि जैसी आपने फसल सोची थी वैसी हुई है। और ये मज़ेदार बात है, भारतीय क्रिकेट की जो शक्ल अब मैं देख रहा हूँ बड़ी ज़बरदस्त है। मतलब एक ऐसे देख के प्राउड फील होता है कि हमारी टीम जो है वो इतना अच्छा क्रिकेट खेल रही है, बाकी टीमें क्या कर रही हैं क्या नहीं कर रही है उसके बारे में हमें सोचना नहीं है और हम किसके अगेंस्ट खेल रहे हैं ज़्यादा सोचने की बात नहीं। अगर हम अच्छी क्रिकेट खेलेंगे तो मुझे लगता है कि भारत को पकड़ पाना बहुत मुश्किल है, क्योंकि एक अनबिलीवेबल टीम है जिनके पास बहुत बड़े मैच विनर्स है बैटिंग डिपार्टमेंट में, बॉलिंग डिपार्टमेंट में। तो this is a great thing, great sign for Indian cricket.
इस वर्ल्ड कप में रोहित शर्मा के जो रिकॉर्ड्स की लिस्ट है, मतलब लंब, इतनी लंबी लिस्ट है, इस साल में दस शतक, लगातार तीन शतक विश्व कप में, इस विश्व कप में पाँच शतक, शायद टॉप लीडिंग रन स्कोरर बन जाएँगे। उन्होंने एक बात कही मैच खत्म होने के बाद कि एक डिसिप्लिन अपनी गेम में लाना ज़रूरी था और मैं अब वो भी ले आया हूँ।
देखिए, अपनी गेम की समझ किसी भी बड़े खिलाड़ी को होती है और रोहित शर्मा बहुत बड़े खिलाड़ी हैं। अगर वनडे क्रिकेट की बात करूं तो मैं कहूँगा कि ऐसे रिकॉर्ड हैं उनके, वो शायद बड़े-बड़े दिग्गज खिलाड़ियों के भी नहीं हुए हैं जो पहले गेम खेल के जा चुके हैं। मैं किसी के साथ तुलना नहीं करना चाहता हूं, बट रोहित अपने आप में बहुत बढ़िया खिलाड़ी हैं और बहुत बड़े मैच विनर हैं। और जैसे आपने कहा है कि उनको अपनी गेम की समझ है। अब शिखर धवन का इंजर्ड होना वो कहीं ना कहीं रोहित शर्मा के लिए एक वो बन गया कि अब रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ और ज़्यादा उनके शोल्डर पे आ गई हैं, अब उनको और ज़्यादा रन बनाने होंगे। और उन्होंने वाकई वो करके दिखाया है कि उनके पार्टनर जो हैं, रेगुलर पार्टनर, वो इंजर्ड हो गए हैं और बखूबी काम कर दिखाया है। तो पांच शतक बनाना बहुत बड़ी बात है भाई। मैंने वर्ल्ड कप खेले भी हैं, देखे भी हैं, ये ऐसी बैटिंग मैंने पहले नहीं देखी है। और चाहे रूल्स कैसे भी हों, सामने कैसी भी टीम हो, वो मैटर नहीं करता। Unbelievable batting and I hope he continue to do the same in the semifinal as well. जिस फॉर्म में है, जिस कॉन्फिडेंस में वो है, मुझे लगता है कि उनके बल्ले से अभी एक आध दो और ज़रूर शतक आएंगे।
क्या बात है। जिस समय हम ये रिकॉर्ड कर रहे हैं सेमीफाइनल की तस्वीर साफ नहीं हुई, लेकिन ऐसा लग रहा है इंडिया न्यूजीलैंड का मुकाबला होगा। तो न्यूजीलैंड के साथ अगर सेमीफाइनल होता है तो किस बॉलिंग लाइनअप के साथ आप उतरेंगे?
देखिए, ऐसा लग रहा है क्योंकि हम अभी यहाँ पे बैठे हैं, रिकॉर्ड कर रहे हैं और हमारी निगाहें जो हैं वो टीवी पे ही है और स्कोर कार्ड के ऊपर है कि ऑस्ट्रेलिया और साउथ अफ्रीका में क्या होगा, क्योंकि हम चाहते हैं कि न्यूजीलैंड के सामने जो है वो भारत का मैच हो। पहला मैच भारत खेले मैनचेस्टर में, उसके दो फ़ायदे हैं। एक तो थोड़ी सी टीम हम सोचते हैं न्यूजीलैंड जो हल्की टीम है, हालांकि हल्की होती नहीं है उन दिनों हम हम देखते हैं कि आपको दिन पे अच्छी क्रिकेट खेलनी होती है, बट अगर ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड और न्यूजीलैंड में से हमें एक टीम चुननी होगी तो हम न्यूजीलैंड को चुन रहे हैं। पर दूसरी जो अच्छी बात है, अगर हम पहला सेमीफाइनल खेलते हैं मैनचेस्टर में तो अगले आने वाले चार दिन जो हैं वो सेमीफाइनल के बाद आपको विश्राम मिलेगा, रेस्ट मिलेगा, जिसमें थोड़ी बहुत बॉडी में अगर पेन है, निगल है, वो सब ठीक हो सकते हैं। तो ये दो बड़े जो कारण है कि हमें पहले नंबर पे ही रहना है। और देखिए, बतौर प्लेयर मैं समझता हूँ कि थक जाती है बॉडी, अगर आप लंबा टूर्नामेंट है, आपको समय चाहिए रिकवरी का, तो वर्ल्ड कप का जो फाइनल है उसमें सबको फ्रेश उतरना है और ऐसा नहीं होना चाहिए कि थकान के कारण आप थोड़ा सा पीछे रह गए। तो मैं चाहूँगा कि हम पहला सेमीफाइनल खेलें और न्यूजीलैंड के सामने खेलें और वो जीतें और चार दिन का ब्रेक मिले प्लेयर्स को, ताकि वो फाइनल में फ्रेश आएँ।
इंडिया ने श्रीलंका के खिलाफ जडेजा को मौका दिया है, क्या वो आपके छठे बॉलिंग ऑप्शन के रूप में इंडिया सोच सकती है? क्योंकि एक बात है, अगर ये करते हैं तो आपकी बैटिंग थोड़ी कमज़ोर हो जाती है, एक एडिशनल दिनेश कार्तिक को लेकर चल रहे हैं या केदार को लेकर चल रहे हैं, उन्हें बाहर निकलना पड़ेगा।
नहीं, मुझे लगता नहीं है कि बैटिंग कमज़ोर होगी। देखिए, बल्लेबाजी दिनेश कार्तिक की भी तभी ही आई है जब जब आपके पास पैंतालीस या छियालीस ओवर हो चुके हैं। ऐसा नहीं हुआ है कि दिनेश कार्तिक बैटिंग करने उतर गए हैं तीसवें ओवर में। तो कहीं ना कहीं दिनेश कार्तिक हालांकि बड़े अच्छे काबिल खिलाड़ी हैं, बहुत अच्छे प्लेयर हैं, पर मैं चाहूँगा कि वहाँ पे अगर आप दिनेश कार्तिक की जगह पर रविंद्र जडेजा को ऐड करते हो तो बल्लेबाजी भी उतनी ही जो है वो तकड़ी रहती है, साथ में बॉलिंग का बहुत बड़ा एडवांटेज हो जाता है। और जडेजा ऐसे बॉलर हैं, वो अपने दिन पे दस ओवर भी करते हैं और वो ऐसे <laughs> बॉलिंग तो वो करते ही हैं, और उनके पास जो वर्ल्ड कप का खेलने का अनुभव है वो शायद सबसे इम्पोर्टेंट होगा। बड़े मैचों में एक्सपीरियंस जो है वो वो बहुत काम आता है। कहीं ना कहीं वो बेटर ऑप्शन होंगे अगर वो दिनेश कार्तिक की जगह पे नंबर छः पे खेलें। हाँ, दिनेश कार्तिक कहीं अगर देख रहे हो तो उनको लगे कि मैं कुछ ऐसा बोल रहा हूँ कि जो उनकी शान के ख़िलाफ़ है, वैसा नहीं है, बट मैं एक टीम का कॉम्पोजिशन जो देख के मैं उस लिहाज से बात कर रहा हूँ कि शायद जडेजा वहाँ पे जो है वो बेटर रोल प्ले कर जाएंगे।
और आप तीन सीमर्स के साथ उतरेंगे, आप कुलदीप को भी खिलाएंगे?
देखिए, मैं मैं चाहूँगा कि दोनों स्पिनर्स जो हैं हमारे कुलदीप यादव और चहल दोनों खेलें, क्योंकि दोनों का जो रिकॉर्ड है बड़ा अच्छा है। किसी भी टीम के सामने कैसी भी ग्राउंड हो तो ये बीच में आके विकेट लेते हैं, प्रेशर बनाते हैं। तो दो स्पिनर खेलने बहुत ज़रूरी हैं। तीसरे रविंद्र जडेजा और हार्दिक पांड्या, ये आपके पाँचवें छठवें बॉलर हैं। और शमी और जसप्रीत बुमराह, ये मेरे दो सीमर होंगे Semifinal में, जहाँ तक कि Semifinal की मैं बात कर रहा हूँ। फाइनल में फिर देखेंगे क्या करना है।
और हरभजन, सात जुलाई हर महेंद्र सिंह धोनी का बर्थडे थर्टी एट के हो चुके हैं और middle of the World Cup World Cup winner जिस टीम को आप सभी ने जीता था, आपकी टीम के कप्तान, बड़े खिलाड़ी, उनके लिए एक बड़ा बड़ा tournament to sign off on a winning note.
जी हाँ, बिल्कुल। देखिए, महेंद्र सिंह धोनी का आज बर्थडे है। सबसे पहले तो महेंद्र सिंह धोनी को मेरी तरफ से, मेरी परिवार की तरफ से और मेरे सब यारों दोस्तों की तरफ से बहुत बहुत मुबारकबाद। आप खुश रहिए, तंदुरुस्त रहिए और वर्ल्ड कप लेके आइए सबके लिए, क्योंकि यही भारत का सपना है। और मैं ये भी चाहूँगा कि उनका भी सपना जो है वो साकार हो, क्योंकि बड़ा कुछ किया है इंडियन क्रिकेट के लिए। अगर देखिए उनकी बड़ी कंट्रीब्यूशन है तो वो भी ज़रूर चाहेंगे कि हाई पे जो है वो उनकी विदाई हो और वर्ल्ड कप उनके हाथ में हो, तो वैसी विदाई जो है उससे बढ़िया हो नहीं सकती है। तो कहीं ना कहीं वर्ल्ड कप अगर जीतते हैं तो ये सबसे बड़ा तोहफ़ा हो सकता है महेंद्र सिंह धोनी को उनके जन्मदिन पे। हालांकि जन्मदिन निकल चुका होगा, बट उसकी जो सेलिब्रेशंस हैं शायद उस, उस दिन तक फिर चलेंगी। तो अगर जीतते हैं तो बहुत बड़ा तोहफ़ा होगा। और मैं यही मेरी दुआ है कि भारतीय टीम ये वर्ल्ड कप जीते और महेंद्र सिंह धोनी को वैसी ही विदाई मिले जैसे सचिन तेंदुलकर को मिली थी।
चलिए, आपको उड़ान भरनी है इंग्लैंड की, आपको भरोसा है कि दो मैचेस जो है आपको सेलिब्रेट करने मिलेगा वहाँ पर?
जी हाँ, बिल्कुल। I am looking forward to go there and and to meet all the boys out there. Manchester में मुलाकात होगी सबसे, और uh, जब जब मेरी वहाँ मुलाकात होती है काफ़ी खिले हुए चेहरे दिखते हैं इंडियन टीम के, जो कि बड़ा अच्छा लगता है कि ऐसा नहीं लगता है कि, कि प्रेशर है खेल का या फिर कुछ ऐसा करना कि जिसके ऊपर बहुत सी चीज़ें दाव पे लगी हुई हैं, एक्सपेक्टेशंस हैं, वो सब समझते हैं। बट ये टीम काफ़ी मैं रिलैक्स देखता हूँ। तो I am looking forward to go there and meet all of you, all all of all of all the cricket players. और um, यही दुआ करते हैं कि जब टीम वापस आएगी उनके साथ आएंगे तो कप लेके आएंगे।
बहुत शुक्रिया।
Thank you.